है तो अब्सक्राइब जिल्लों एवरीवन विल्कम बेक्टू न्यू ज्यूटर्यूफ वीडियो इस तो कैस्ट के शीच वीडियो में मैं आपको को बताने वालों कि GTA 5 में Redux Mod को कैसे इंस्टॉल करें Redux Mod कहलो या फिक Graphics Mod कहलो आपको पते ही है कि Redux Mod इंस्टॉल करने के बाद गेम की जो ग्राफिक्स है GTA 5 की जो ग्राफिक्स है मतलब वह एपिक लेवल पर चली जाती है तो आप फील नहीं कर सकते हो जैसा कि आफ गेशती है एक मतलब मजा आ जाता मज़ा जाता एक जैसा कि पीडिये ते मेरे पास लेंबोग निशियान है तो लेंबोग निशियान आप देख सकतो क्या यह रही है तो इक है जैसे आप कोई से भी वरसमी इस्टॉल कर सकते हो चाहिए GTA 5 Steam, GTA 5 Cracked, GTA 5 Epic Game वर्जन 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 में इस mod को इंस्टॉल कर सकते हो वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो क्योंकि बहुत लोग देख लेते हैं जैसा कि मैंने देखा है मैं अपने अनलेटिक्स चेक किया था यूटूब पर उस पर देखा कि वीडियो तो मेरे मॉट से रिलेटेड हो चाहे वह जीडिये 5 को कैसे लाग फ्री खेल सके कैसे उसके क्रैस को फिक्स कर सके तो वह सारे वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और गाई से एक चीज और बताना चाहता हूँ कि यह वीडियो काफी करने लगते हैं कि यह स्टेप्स अपने नी बताया तो इस वीडियो में मैंने टॉटल स्टेप्स बताए एक भी स्टेप्स मिसी नहीं होगी और पूरा आपको लास्ट रन करके दिखाऊंगा और कैसा ग्राफिक दिखता यह भी बताऊंगा तो सबसे लेगा इस आप यहां अब्युदों सबसे हैं और लो भी यहां करें और कर नो यहां पडैम बाकिन अपटेफ्साइन अब्लिक्राइक शोटा सा एक एकलर रॉं और एक readme file है ठीक है तो आपको जैसे कि आप यहां देख सकते हैं कि यहां पर एक oiv file है तो इस oiv file को run कराने के लिए हमें openiv की जड़ोते है तो जिस बंदियों को नहीं पता है उन्हें बता हूं तो openiv basically mods को install करने के लिए हम यूज करते है अगर आपको इसकी वीडियो चाहिए तो आपको बता देना मैं नीचे comment section में comment कर देना मैं उसमें बता दूंगा कि कैसे openiv को install करते हैं या फिर मैं एक वीडियो ही से update बना कि आपको बता दूंगा ठीक है बात यहां पर मैं बताऊंगा तो उससे पहले आपको क्या करना है कि अपने डिरेक्टरी को open कर दी है और वहां से common.rpf वाली जो फाइल है ठीक है यह तो यहां से मैं से copy करता हूं बहुत सारे आपको बताऊंगा तो एक एक वीडियो के सारे स्टेप्स को आप देखते रहना एक भी स्टेप्स नहीं करना अगर आपने एक भी स्टेप्स मिस कि आपका एक भी कुछ भी इधर उधर से copy paste करना जूट गया तो फिर बाद में अगर कुछ भी error आता है तो इसकी जिम्मेद अपडेट और X64 पहले से नहीं कर रखा है आप लोगे भी ने कर लिया होगा बागी comment.rpf ने कर लिया हमने अब जो फाइल समें नीचे से copy करनी है वह में बता देता हूँ तो आप यहां पर देखते हो एक शिक्स्टी फूर आर्पी वाली जो फाइल है तो यहां से जो जो हो भी मैं आपको बताता हो कि कौनसी- całॉआपी फाईल प्रसाइध को यहां से copy करनी है ठीक है गाइस यहां से देख खकतो एक ऑफ सिक्स्टी वह और रीक डह से नहीं कर लिधिं REALLY है उस नहीं कर लिश्ट प personils से लेकर आपको M तक करना है ठीक है तो E से M तक आपको यहां से कॉपी करना है और GTA 5 की डिरेक्टरी में नहीं बलकि मॉट्स वाले फोल्डर में आपको पेस्ट कर लेना है ठीक है आपको मैं एक बार पहले ही बता देता हूं यहां से अब करना है तो यहां से फिर आपको कॉपी करनी है और वापर से मॉट्स वाले फॉल्डर में जाके आपको पेस्ट करनी है तो मैं दिखाता हूं आपको अब इसके बात का आपको यहां से उपन करना है जैसे आप एक इंस्टॉलन करना है तो यहां से इसस से इंस्टॉल करना है Church लेतेस वर्जे नहीं अभी फिलाल बाकि आपको दो मिल जाते तो आपको मॉट्स फोल्डर में करना है और यहां पी इस्टॉल वाला जो आप्शन दिख रहा है ठीक है तो इसी में आपको यहां पे इंस्टॉल कर देना है यहां पर इंस्टॉल होने लगा तो यह पो बहुत टाइम लग सकता है में लग गए थे 20 अपको भी गंटे गंटे एक गंटे भी ले सकते हैं असनिया ये सब्सक्ति सक्सीडेड हो चुका है बागी यहां से हम इसको क्लोज कर लेंगे तो जी टीटीफ डीटक्स वाले जो यह इंस्टॉलर था पैकेज इसका तो यहीं तक काम था अब आपको जो करना है वह मैं आपको आगे बताता हूं बागी आपको फिर से वापस गेम्स वाले फोल्डे में अब तो यहां पर देख तो रेट वाले फोल्डे में जितने भी आपको देख रहे है इन सारी फाइल को यहां से कॉपी करनी है यह से और डिटेख लो डर्याइलिकरी में डार्क्रेलिश्टिक बाकि यह सब को कर लेना है और निचे से तक रीडप्स लाइड से लेकर वहीं ब्लूस तक इनको भी यहाँ पर कॉपी कर लेना है ठीक है रेड्मी वाले फाइल को यहाँ से कॉपी मत करना बाकि इधर सबको पेस्ट कर लो अब क्या करना आपको रिशेड वाले को वापस ओपन करना है इस मेर गलती से वाद टना दो कॉपीर कराया कट कि आपशा पर यहाँ झाली वहाँ जाक अपको बैसे गलती से का वाले क्य ऐब सब्सक्रक्राइड टना थीक है यह तो रीडल्स थी रीजेड टनीवाद अब करना था अदो आपको उपबदो तो खुछ ऐसा आपको दिख जाता है रिसेट की जो फाइल है वह काफी छोटी फाइल है बहुत चोटा सा डाउनलोड साहिज है तो आपको मैं लिंक दे दिया है उस पर जाकर आप डाउनलोड कर लेना ठीक है बाकी वह एक्सटाइक नहीं करना डाउनलोड आपको करना है बाकी खुलने के बाद आपको कुछ ऐसा दिख जाता है इन सब पैके से आपको क्या-क्या इसटम चॉट करने उसका में आप सामें जाता और सब्स Fire CB से भी होते जाएगा तो इससे अपका गेम काफी जातालाकर तो मैं बोलुँगा कि आपको चए कम से कम जितने होंगे उतना ही सिछेक्ट करना है बाकी आपको पूरा करना ऐसा अपको अच्छा का सा ग्राफिक्स कार्ण है जो भी ब्रेंड का होगा तो वह अपकर लेना ठीक ह बाकि इस पर मैं ज्यादा कुछ comment करना नहीं चाहता हूँ तो बाकि इनको करने के बाद आपको यहां से okay कर लेना है okay करने के बाद यहां आपको direct 3D जो है इस वाले option को select कर लेना है तो यहां से जितने भी standard effect से उनको यह download करना शुरू कर देगा और download करने के बाद कुछ ऐसा आएगा तो आपको इन सबको select करना है अगर selected है तो छोड़ देना है okay कर देना है और selected नहीं है तो सब्सक्राइब को select कर लेना ठीक है standard effect files को जो की आपको install करने है इनको select करने के बाद आपको just नीचे यहां पर okay वाले button है तो okay वाले button पर click कर देना है तो okay वाले button पर click करते हैं guys आप देख सकते हैं तो यहां पर सारे files हमारे यहां पर select हो गए थे अब आपको आपको आजाता है Sweet FX के files को install करने का तो इसको भी okay कर देना बाकी देख सकते हो यहां लिख दिया reset setup वाद successful तो setup successful हो चुका है तो इसमें आप कुछ करने की जो नहीं है finally हमारे Linux mod install हो गया है यहां से हम इसको cancel कर लेंगे ठीक है ओपर जो आपको close बटन दिख रहा है तो वहां से आपको close कर लेना बाकी गाइस में वापस गेम में आ गया तो गेम खुलते ही आपको गेम कुछ ऐसा दिखेगा अगर नहीं दिखते है तो आप समझ लेना कि आपका Redux mod install नहीं हुआ अगर आपको गेम ऐसा कुछ दिख रहा तो समझ लेना Redux install हो गया तो finally आप देख सकते हो यह जो आपका लोडिंग स्क्रीन था साफ चेंज हो चुका है जो पहले हम देखते थे वह वाली बात नहीं रही अब ऐसा कुछ वहां पर बता दूँगा आप आगे वीडियो देख लो चोटा समय वीडियो दिखा देता हो कि कैसा गेम खुलने के बाद को दिखेगा तो हो सकता है फर्स टाइम जब आप कर रहे हो तो लोडिंग स्टोडी मोड में टाइम ले सकता है ठीक है तो इसे आप एक बार लोड ह के दिखा रहा हूं इसलिए मेरे को कम टाइम लगी है आपको ज़्यादा टाइम दक्सकता है तो आप घर से देख सकते हो फ्रैंकिलिंग का जो घर है काफी एच्छे ग्राफिक्स बागी गाईस आज के वीडियो के लिए बस इतना ही था फिर मिलते है नेक्स्ट वीडियो म है जो बाइस आपको पाया से घर से ऑ्राफिक्स बागी है प्राफिक्स बाएस आपको जो ही एने के लिए रहा है अगे लो ने दूटते है की ओम आपको जह है बाएस आपको जो है